बहुचर्चित चारा घोटाला मामले में रांची की सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने Lalu Yadav को दोषी करार दिया है। Lalu Yadav को डोरंडा ट्रेजरी से एक करोड़ की अवैध निकासी के मामले में Lalu Yadav को 21 फरवरी को सजा सुनाई जाएगी। दरअसल संयुक्त बिहार के वक्त पांच जिलों में हुए चारा घोटाले के पांच केस में चार केस में पहले ही Lalu Yadav को सजा सुनाई जा चुकी है। वहीं आज पांचवें केस डोरंडा ट्रेजरी मामले में भी सीबीआई की स्पेशल कोर्ट का फैसला सुनाया। तो चाईबासा कोषागार से सैंतीस दशमलव सात करोड़ रुपए की निकासी के मामले में Lalu Yadav को पांच साल, देवघर कोषागार से उनासी लाख रुपए की अवैध निकासी पर साढ़े तीन साल की सजा हुई। तो वहीं दुमका कोषागार से तीन दशमलव एक तीन करोड़ रुपए की अवैध निकासी मामले में दो अलग अलग धाराओं में सात सात साल की सजा हुई थी। तो यह कहना कोई गलत नहीं होगा कि Lalu Prasad यादव की जो मुश्किलें हैं लगातार बढ़ती जा रही हैं। चारा घोटाले में पहले ही चार केसों में Lalu Prasad यादव को सजा सुनाई जा चुकी है, जबकि आज पांचवें केस में भी Lalu Prasad यादव दोषी करार पाए गए हैं। और एक बार फिर
अदालत में विगत दो साल से मुकदमा लंबित है और क्या सजा सजा क्या होती है थोड़ी देर के बाद ही पता चलेगा। सजा तय हो गई है, अब पीरियड क्या होगा वो थोड़ी देर के बाद बताया जाएगा।
तो दो अलग अलग धाराओं में हुई थी सात सात साल की सजा। तो वहीं ये कहना आपको कोई गलत नहीं होगा कि Lalu Prasad यादव की जो मुश्किलें हैं लगातार बढ़ती जा रही हैं। चारा घोटाले से जुड़े पांचवें मामले में भी Lalu Yadav दोषी करार। तो चारों चारा घोटाले के इस केस में Lalu Yadav दोषी पाए गए हैं। एक सौ उनतालीस करोड़ की हुई थी अवैध निकासी, जिसके चलते आज पांचवी बार भी Lalu Prasad यादव दोषी पाए गए हैं, यानी कि पांचों केसों में Lalu Prasad यादव दोषी पाए गए हैं। हालांकि लालू की तबीयत को देखते हुए उनको कोर्ट ने 21 फरवरी तक राहत दी है। इसमें उनको पुलिस कस्टडी में नहीं रहना होगा। लालू को फिलहाल आरआईएमएस हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाएगा। पहले उनको होटवार जेल लेकर जाएंगे, फिर वहां से हॉस्पिटल में उनको रखा जाएगा। आगे अगर तीन साल से कम की सजा होती है तो फिर लालू को लोअर कोर्ट से जमानत मिल सकती है। फिलहाल लालू समेत इस केस में अन्य भी आरोपी थे। आगे बढ़ेंगे, सीबीआई की स्पेशल कोर्ट की ओर से Lalu Yadav को दोषी करार किए जाने के बीजेपी सांसद सुशील मोदी ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि इस मामले में पहले ही पटना हाईकोर्ट में घोटाले की सीबीआई जांच कराने की मांग की गई थी। अगर पटना हाईकोर्ट के मॉनिटरिंग में जांच होती तो पहले ही साजिश रचने वालों के खिलाफ सजा हो चुकी होती। मुझे खुशी है कि जिन लोगों ने बिहार को लूटा उन्हें सीबीआई कोर्ट ने सजा सुनाई।
तो फिलहाल ये
देखिए, इस मामले को हम ही लोगों ने उजागर किया था और हम ही लोग गए थे पटना हाईकोर्ट में कि इस मामले की सीबीआई से जांच हो। तो अगर पटना हाईकोर्ट के मॉनिटरिंग में अगर सीबीआई की जांच नहीं होती तो जिससे साजिश रची थी इन लोगों ने, सारा मामला रफा दफा हो जाता। मुझे खुशी है कि जिन लोगों ने बिहार को लूटा उनको सजा हो रही है। और ये मामला एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए का था, उस जमाने का एक सौ उनचालीस करोड़। आज अगर उसको आंका जाए तो सात सौ पैंसठ करोड़ रुपया उसकी कीमत होगी। तो यानी आज के हिसाब से सात सौ पैंसठ करोड़ रुपए की अवैध निकासी ट्रेजरी से हो गई और मुख्यमंत्री भी थे, वित्त मंत्री भी थे, तो इनकी पूरी मिली भगत थी सारे मामले के अंदर।
तो फैसले पर बीजेपी सांसद सुशील मोदी को आप सुन रहे थे, उन्होंने कहा साफ तौर पर कि ये पहले ही इन्हें सजा मिल चुकी होती अगर पटना कोर्ट से अगर ये सुनवाई होती, लेकिन फिर भी सीबीआई कोर्ट से इन्हें दोषी करार पाया गया। हमारे सहयोगी प्रद्युमन शर्मा न्यूज रूम से लाइव हमारे साथ जुड़ गए। प्रद्युमन, जिस तरह से ये कहना कोई गलत नहीं होगा कि Lalu Prasad यादव की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं, चारा घोटाले से जुड़े पांचवें मामले में भी Lalu Yadav दोषी पाए गए हैं।
से चार मामलों में पहले दोषी पाए गए थे और अब पांचवा मामला जो है उसमें भी दोषी पाए गए हैं। सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने ये फैसला सुना दिया है, लेकिन जिस तरीके से दर्शकों को भी हमने सुनाया, सुशील मोदी ने इस बात का जिक्र किया कि बबूल का पेड़ लगाओगे तो उस पर आम कहां से आएंगे, तो साफ तौर पर उनके द्वारा तंज कसा गया और उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया है कि मौजूदा स्थिति की बात करते हैं तो सात सौ करोड़ से ज्यादा का ये घोटाला आंका जा सकता है, लेकिन उस समय में एक सौ उनचास करोड़ का ये घोटाला हुआ था। तो उनका साफ तौर पर यह कहना है कि जिस तरीके से परिस्थिति बनी है और कोर्ट की तरफ से सही फैसला लिया गया है। और बिहार की अगर बात करते हैं तो उन्होंने ये भी कहा कि बिहार की जो जनता है उसको लूटने का काम Lalu Yadav ने किया है, लेकिन अब जो किया हुआ कर्म था उसका भी फल मिलता हुआ नजर आ रहा है। जावेद,
सबसे बड़ी बात प्रद्युमन यहां पर अगर करें कि जो 36 इस पूरे मामले में 24 को बरी कर दिया गया, लेकिन 36 लोगों पर जो है छत्तीस लोगों के खिलाफ सजा सुनाई गई है। ऐसे में अगर बात करें तो पूर्व सांसद जगदीश शर्मा भी इसमें शामिल हैं, पीएससी के तत्कालीन अध्यक्ष ध्रुव भगत भी इसमें दोषी पाए गए हैं।
बिल्कुल देखिए जावेद, क्योंकि घोटाला बहुत बड़ा है, कोई आम घोटाला नहीं है। उसके बाद कई बड़े-बड़े नाम इस घोटाले में शामिल थे और उन पर नकेल कसने का काम लगातार कोर्ट की तरफ से किया जा रहा था। जांच पड़ताल काफी लंबे समय से चल रही थी, जिसके बाद आज ये फैसला आया है और पांचवें मामले में भी पूरी तरीके से दोषी पाया गया है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको बरी भी किया गया है कोर्ट की तरफ से, लेकिन अगर बात करते हैं जिन बड़े-बड़े नामों की, तो आपने भी जिक्र किया और दर्शकों को लगातार हम लोग दिखा रहे हैं, तो ऐसे में साफ तौर पर कहना गलत नहीं होगा कि उस समय में जो घोटाला हुआ था उसकी सजा देर से मिली है, लेकिन मिली जरूर है।
बिल्कुल प्रद्युमन, लेकिन ऐसे में Lalu Yadav की तबीयत को देखते हुए उन्हें उन्हें 21 फरवरी तक राहत दी गई है। साफ तौर पर पहले उन्हें कोर्ट ले जाया जाएगा, उसके बाद उन्हें अस्पताल में एडमिट किया जाएगा, चूंकि उनकी हालत जो है वो नाजुक बनी हुई है, इसके चलते उसके बाद जो है अब ये जो फैसला है वो 21 फरवरी को सुनाया जाएगा।
देखिए जावेद, जिस तरीके से स्वास्थ्य उनका पहले से ही काफ़ी ख़राब चल रहा है, अस्पताल में भी बीत, बीते टाइम वो भर्ती रहे थे और अब मौजूदा स्थिति की बात करते हैं तो अब भी कोर्ट की तरफ से कुछ राहत तो उनको दी गई है क्योंकि हेल्थ इश्यूज उनके संग लगातार लंबे समय से बने हुए हैं। लेकिन जिस तरीके से कोर्ट का फैसला यहाँ पर आया है, दोषी पाया गया है तो जेल तो भेजा ही जाएगा, लेकिन एहतियात पूरी बरती जाएगी, डॉक्टरों की सलाह भी इस मामले को लेकर ली जाएगी। जावेद।
चलिए, तमाम जानकारी के लिए प्रद्युमन आपका बहुत बहुत शुक्रिया।